इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी जरूरी बाते बताएंगे जो कि हर मुसल्मान को मालुम होना चाहिए क्योंकि इन बातों को जानना बहुत जरूरी है और हर इनसान को इनकी जरूरत कभी ना कभी पढ़ी जाती है आज हम आपको मैयत के मुतालिक जरूरी बाते बताएंगे जब मौत की अलामते जाहिर होने लगे तो सुनत ये है उस शक्स को दाहिने करवट लिटा कर मुँ किबले की तरफ कर देना चाहिए और ये भी जायज है कि उसको सीधा लिटा कर पाउं किबले की तरफ कर दे मगर ऐसी सूरत में सर को कुछ उंजा कर दे ताकि किबला की तरफ मू हो जाए अगर केवल एक ही तरह मू करने में कोई परिशानी हो उसको तकलीफ का अंदेशा हो तो उसे उसी हालत में छोड़ दे जाकनी की हालत में उससे तकलीन करें यानि उसके पास बुलंद आवाज में कलिमा शहादत पड़े मगर उसे पढ़ने का हुक्म ना दे और जब वो पढ़ ले तो फिर तलकीन बंद कर दे हाँ अगर कलीमा पढ़ने के बाद उसने कोई बात कर ली हो तो फिर तलकीन करें ताकि उसका आखरी कलाम ला इलाहि इल्लालाह मुहमद रसु इल्लाह हो जाकनी के वक्त हाजरीन अपने लिए और उसके लिए दुआएं खैर करें और सुरा यासीन वा सुरा रद पड़ें जब रू निकल जाए तो एक चौड़ी पट्टी जबड़े के नीचे से सर पर ले जाकर गिरहा लगा दे कि मूँ खुला न रहे और आखे बंद कर दी जाएं और हाथ पाउं सीधे कर दिये जाएं ये काम उसके घरवालों में जो जादा नर्मी के साथ कर सकता हो मसलन बाप या बेटा वो करें कफन दफन में जल्दी करें कि हदीशों में इसकी बहुत ताकीद आई है नाजरीन अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें अपने जानने मिलने वालो और दोस्तों के साथ हमारे इस वीडियो को शेर करना बिल्कुल न भूलें अगर आप हमारे चानल नुरानी खबरों पर नए हैं तो हमारे चानल नुरानी खबरों को सब्सक्राइब कर लें अल्ला हाफिस